आज के समय में लोगों का वास्तो में बहुत अधिक विश्वास होगे हैं। बहुत से लोग अपनी हर समस्य का समधान वास्तो में धूलते भी हैं। सब्सक्राइब करते हैं अगर देखा जाए वास्तों का प्रचल लोगों में काफी ज़्यादा हो गया है वहीं वास्तों में स्वास्तिक को भी बहुत खास माना जाता है और इसके कई सारे लाब भी हैं सभी ने देखा होगा स्वास्तिक का रंग आमतार पर लाल होता है लेकि कर दोस्तों कैसे हैं आप सभी अमेद करती हूं आप सभी स्वास्तौ और आप सभी कुद्धन प्विश्चे कहीं कामना करते हुए आज की वीडियो श्टार्ट करती हूं जादर तर मौकों पर स्वास्तिक को हल्दी से बनाया जाता है या फिर कुमकुम से इसान या उत्तर दिशा में दिवाल पर यदि पीले रंका आप स्वास्तिक बनाते हैं तो ये घर में सुखसांती बनाये रखने में लावकारी होता है इसे प्रपकार मांगले कारे के लिए लाल रंग का स्वास्तिक बनाना भी सुथ होता है कोईले से बना हुआ काला स्वास्तिक बुड़ी नजर और बुड़ी समय को दूर करने के लिए बेहधी उपयोगी और रचूप माना जाता है आपके घर परिवार के सदस्यों पर या आपके वैवेशाई को किसी की भी बुड़ी नजर लग जाती है तो इस बुड़ी नजर के को प्रभाव से बजने के लिए अपने घर के मुख्य द्वार पर कोईले से एक स्वास्तिक चिन्न बना ले गर पर इसका सुप प्रभाव परता है तता घर में सुख और सम्डिती आती है किसी वैक्ति को रात के वह सोते ही समय यह सोने के बाद बुड़ी सपने आते हैं तो इसके लिए सोने से पहले अपने तरजनी उंगली से लाल स्वास्तिक चिन्न बना ले और इसके बाद ही सोन करने वालों की बुद्धी ततब विवेक समाप्त होती हैं घर में दर्वीदरिता तनाव और रोग एवं क्लेश में व्रिद्धी होती है दोस्तों मुझे उम्मीर है आज की यह जानकरी आप सभी को बहुत अधिक पसंद आई होंगे ऐसी और भी बहुत सारी जानकरी के लि करने दिया आई होंगे खिए और रोग भी यह जानकरी के लादी है दोस्तों मुद्धी बहुत सक प्सक्तित अज़या रही है व्रिद्धी बदू सतों मुद्धी है गएं जाब हो पनला पनलाग यह जानकरी को बहुत पक्तों बहुत